हेलो एवरीवन, इस वीडियो के अंदर हम binary arithmetic के कुछ फैक्ट्स देखेंगे सच डैट अगर हम उनको दिमाग में रखते हुए हमारे एडिशन और सब्सट्रैक्शन के सवाल करें तो हमारी कैलकुलेशंस कुछ फास्ट हो सकती हैं। और कुछ हम नॉमेनक्लेचर देखेंगे क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हमने लास्ट की तीन चार वीडियोज़ में कवर कर ली हैं, तो उनके बीच में कन्फ्यूजन ना हो इसलिए वो चीज़ें भी हम यहाँ पे कवर करेंगे। तो सबसे पहली चीज़ है कि प्लस वन करने से हमारा कहाँ तक इफ़ेक्ट जाएगा। तो अगर मान लिया कि मेरी ये वाली बिट है ज़ीरो, तो मेरी यहाँ पे कोई भी हो, आ, कोई भी binary हो, अगर मैं वन ऐड करूँगा तो मेरा ज़ीरो फ्लिप हो जाएगा वन में। फॉर एग्जांपल अगर मैं देखता हूँ वन वन जीरो जीरो बहुत बड़ा नंबर है और मेरे यहाँ पे है ज़ीरो, अगर मैं इसके अंदर प्लस वन करूँगा तो मेरी पूरी की पूरी binary सेम रहेगी और ज़ीरो मेरा अपडेट होके वन में हो जाएगा। ये बात हम जानते हैं। तो लेकिन अगर हमारे यहाँ पे वन हो तो क्या होगा? तो अगर हमारे यहाँ पे वन हो, मान लिया कुछ सीक्वेंस ऑफ वंस है और ये मेरा ज़ीरो है, कहीं ना कहीं ज़ीरो आएगा, हम ऐसे अज्यूम करके चल रहे हैं, और अगर कहीं ना कहीं ज़ीरो नहीं आया तो वो देखी देखी जाएगी। और हमारे यहाँ पे कुछ भी binary हो सकती है, हो सकता है कुछ ये एक्स की वैल्यू वन हो या ये एक्स की वैल्यू ज़ीरो हो, इससे फ़र्क नहीं पड़ता। तो प्लस वन करने का मतलब होगा कि मैं इन सभी को तो लिख दूँ ज़ीरो, तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, मेरे आठ एक होने चाहिए, एक दो तीन चार पाँच, हाँ, और इस ज़ीरो को मैं बना दूँ वन और बाकी ये जो बिट्स हैं इनको मैं एज it is लिख दूँ। तो प्लस वन होने का मतलब क्या हुआ? प्लस वन होने का बेसिक मतलब ये हुआ कि जितने भी कंसेक्यूटिव वंस हैं लेफ्ट मोस्ट साइड से, उन सबको मैं ज़ीरो बना दूँ और नेक्स्ट ज़ीरो को मैं वन कर दूँ। ये चीज़ ध्यान देने लायक है। दूसरी चीज़, वंस कॉम्प्लीमेंट हम कैसे निकालते हैं? वंस कॉम्प्लीमेंट के लिए हमने देखा था कि हम बेसिकली वन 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 में से जीरो वन जीरो वन इन सभी को माइनस करते हैं। अब क्योंकि इसके अंदर कोई कैरी ओवर नहीं होता, इंडिविजुअल बिट्स को हम करते हैं, तो इंडिविजुअल बिट्स के ऑपरेशन या तो वन में से जीरो माइनस होगा या वन में से वन माइनस होगा। अगर वन में से मैं वन माइनस कर रहा हूँ तो जीरो आएगा, वन में से जीरो माइनस कर रहा हूँ वन आएगा। और अगर मेरा देयरफॉर यहाँ पे अगर मेरा जीरो था तो मेरा आंसर में वन आएगा, अगर मेरा यहाँ पे वन था मेरा आंसर में जीरो आएगा। इसके इक्विवेलेंट क्या किया हमने कि हमने बिट्स को फ्लिप कर दिया। तो वंस कॉम्प्लीमेंट निकालने का दूसरा मतलब है कि मैं बिट को फ्लिप कर दूँ। तो किसी भी नंबर का टूज कॉम्प्लीमेंट निकालना अब आसान हो गया। तो पहला स्टेप है वंस कॉम्प्लीमेंट निकालो, फ्लिप द बिट, और दूसरा स्टेप प्लस वन। और प्लस वन कैसे करना है बिना कैलकुलेशन के झंझट में पड़े। तो जब तक मेरा पहला जीरो ना जाए, मतलब लेफ्ट राइट मोस्ट साइड से अगर मैं कंबाइन करूँ दोनों केस को, राइट मोस्ट साइड से जो पहली जीरो आती है उसको वन, और जीरो के साइड वाले सारे जीरो और बाकी ये वाले एज इट इज. ये हो गया मेरा प्लस वन कैसे करते हैं। और ये चीज़ प्रैक्टिस से दिमाग में सेट हो जाएगी, ये रूल अलग से याद रखने की ज़रूरत नहीं है।
तो तीसरा क्विज का एक छोटा सा सवाल कि binary नंबर हमारा नेगेटिव होगा इफ़ एंड ओनली हमारी M S B M S B मतलब लेफ्ट मोस्ट बिट जिसके अंदर हमारे नंबर ऑफ़ बिट्स फिक्स्ड है। तो लेफ्ट मोस्ट बिट की वैल्यू मेरी वन होगी। ये हमने देखा था, ये हमने आर्बिट्रेरी रूल सेट किया है सच डेट हमारे नंबर ऑफ़ पॉजिटिव और नंबर ऑफ़ नेगेटिव लगभग इक्वल हो, क्योंकि लगभग इक्वल क्यों? क्योंकि ज़ीरो की जो है वो पॉजिटिव रिप्रेजेंटेशन नेगेटिव रिप्रेजेंटेशन दोनों सेम होती है। तो एक का डिफरेंस यहाँ पे आ जाता है। तो एन बिट के लिए रेंज ऑफ़ signed numbers क्या है? और यहाँ पे ध्यान देने लायक बात यह है कि signed numbers का मतलब यहाँ पे टूज कॉम्प्लीमेंट से है। टूज कॉम्प्लीमेंट वाले नंबर से। तो साइन मैग्नीट्यूड के अंदर हम अंतर बाद में देखेंगे, signed नंबर और साइन मैग्नीट्यूड वाले नंबर में। तो एन बिट के लिए हम जानते हैं अनसाइंड नंबर थे हमारे। अनसाइंड नंबर कौन से? जिनका कोई भी साइन ना हो, मतलब ज़ीरो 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 का मतलब ज़ीरो, वन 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 का मतलब सेवन, सारे पॉजिटिव नंबर्स। तो हमने देखा था एन बिट के लिए इसकी रेंज होती है ज़ीरो से लेकर टू के पावर एन माइनस वन तक। ठीक है? Negative numbers के लिए अगर हम signed numbers की बात करें, टूज कॉम्प्लीमेंट की बात करें, तो ये होगा मेरा जो ये मैक्सिमम टू की पावर एन है, इसमें से एक माइनस कर दो। तो सबसे पहला तो होगा माइनस, पावर में से एक माइनस किया, इससे लेके टू की power n minus one minus one. अब ये रेंज जो है वो प्रैक्टिस से याद हो जाएगी, मतलब दो बिट के कॉम्बिनेशन लेके देखेंगे अगर हम, तो दो बिट के कॉम्बिनेशन हमारे zero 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 one one zero one one, तो ये होगा मेरा प्लस का जीरो, ये होगा मेरा प्लस का वन, ये होगा मेरा माइनस का टू, ये होगा मेरा माइनस का one. Negative numbers positive number से एक ज़्यादा होते हैं। ये चीज़ थोड़ी प्लस माइनस, ये माइनस वन यहाँ पे है, यहाँ पे नहीं है, ये याद रखने में हेल्प कर सकता है। और इन सभी की रेंज मतलब टोटल हमारे टू की पावर एन डिस्टिंक्ट नंबर होने चाहिए। सिमिलरली तीन बिट्स के लिए कर सकते हो प्रैक्टिस, चार बिट्स के लिए प्रैक्टिस कर सकते हो और देख सकते हो कि कहाँ से लेके कहाँ तक रेंज जा रही है, ताकि ये चीज़ दिमाग में सेट हो जाए कि एन बिट के लिए signed numbers की रेंज फटाफट देख के बता सकें। ठीक है, उसके बाद हमारी आती हैं चार चीज़ें, signed, sign magnitude, two's complement, unsigned. तो अनसाइंड नंबर वे होते हैं नो साइन, नाम से पता लग रहा है, जिसके अंदर मेरे जीरो से लेके टू की पावर एन माइनस वन तक के नंबर्स होते हैं, कोई नेगेटिव का चक्कर नहीं है, सारे पॉजिटिव। अब हमने कवर किया था साइन मैग्नीट्यूड। साइन मैग्नीट्यूड के अंदर हमारा वन जीरो जीरो वन है, इसका मतलब है दिस वन रिप्रेजेंट्स माइनस और दिस रिप्रेजेंट्स वन। और अगर मेरा होता वन जीरो वन जीरो तो ये this represents minus and this represents two. ये था मेरा साइन मैग्नीट्यूड जिसका हम यूज नहीं करते, इसकी बहुत सारी कमियां थी। उसके बाद आते हैं हमारे signed numbers. Signed numbers वे वाले नंबर होते हैं जिसके अंदर हमारे नेगेटिव पॉजिटिव नंबर्स दोनों आ जाते हैं in accordance with two's complement.
तो माइनस ऑफ़ टू की पावर एन माइनस वन से लेके टू की power n minus one minus one, ये मेरे पॉजिटिव नंबर्स भी हो गए, ये मेरे Negative numbers भी हो गए, बीच में कहीं जीरो आएगा। ये होंगे मेरे signed numbers. तो नंबर्स को अगर मैं टूज कॉम्प्लीमेंट की कैटेगरी के अंदर देख रहा हूँ तो वे हमारे होंगे signed numbers. और हमारे लैंग्वेज के अंदर हमारे अनसाइंड नंबर्स होते हैं, signed numbers होते हैं, वो यहीं से निकल के आते हैं। जब हम लैंग्वेज की वीडियोज करेंगे तो अब हम देखेंगे। और टूज कॉम्प्लीमेंट क्या होता है? टूज कॉम्प्लीमेंट एक मेथड है। टूज कॉम्प्लीमेंट कोई नंबर नहीं है, कोई नंबर का वो नहीं है, जैसे साइंड अनसाइंड रेंज है। टूज कॉम्प्लीमेंट एक मेथड है। तो साइंड अनसाइंड ये चीज़ याद रखनी है। साइन मैग्नीट्यूड को हम भूल जाएंगे, हमने बस इसलिए किया था ताकि हम देख सकें कि एक और अप्रोच एग्जिस्ट करती थी, कर सकते थे, इतना हम कॉम्प्लिकेट क्यों कर रहे हैं, फ्लिप बिट्स को फ्लिप करके वन ऐड करके Negative नंबर डिफाइन कर रहे हैं। उसके बाद आते हैं हम एक्सटेंशन पे। तो सबसे पहले हम साइन मैग्नीट्यूड के ऊपर ही जाएंगे क्योंकि कंपैरिजन के लिए एक चीज़ बढ़िया होनी चाहिए, बढ़िया होती है। तो साइन मैग्नीट्यूड का एक्सटेंशन होने का मतलब क्या है? तो अगर मान लिया मेरे पास तीन बिट्स हैं, मान लिया मेरा नंबर है जीरो वन वन, मेरे को इसको चार बिट्स में रिप्रेजेंट करना है, मैं कैसे करूँगा? तो पॉजिटिव नंबर्स के लिए क्या होता है, हम कितनी भी जीरो लगा दें फ़र्क नहीं पड़ता, सही बात है। तो four positive numbers either signed और साइन मैग्नीट्यूड, क्या करना है, जीरो लगाते जाओ, जितने भी जीरो, जितने भी एक्सटेंड करना हो उतने जीरो हम लगाते जाएंगे, फ़र्क नहीं पड़ेगा। Negative numbers के ऊपर आते हैं। अब मान लिया मेरा वन जीरो वन वन है, ये मैं देख के बता सकता हूँ ये मेरा Negative नंबर है। क्यों बता सकता हूँ? क्योंकि इसका मतलब होगा ये है मेरा माइनस, ये मेरा आगे कुछ भी हो, थ्री हो गया वैसे ये, तो इसको देख के मेरे को पता लग गया कि माइनस थ्री है, ठीक है। अगर मैं इसको छः बिट्स के अंदर लिखना चाहता हूँ साइन मैग्नीट्यूड के अंदर माइनस थ्री को कैसे आएगा, ये हो जाएगा मेरा वन जो कि मेरा माइनस रिप्रेजेंट करेगा, और मैं पाँच के अंदर लिखूंगा थ्री की बाइनरी, तो zero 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 one one, ये माइनस थ्री होगा। इसका मतलब है हमने क्या किया, वन जीरो वन वन को हमने कर दिया one zero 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 one one, छोटे वाली बिट्स एज it is रखी और एम एस बी को हमने ऐसे लिख दिया वन जीरो जीरो। अब मान लिया मेरे को छः की बजाय आठ उसमें लिखना पड़ता बिट्स में, तो मैं इसको ऐसे लिख देता। मतलब मैं बेसिकली कर क्या रहा हूँ, अगर मेरा एन बिट का नंबर था, मैं शुरू की एन माइनस वन बिट्स रख लूँगा, शुरू के मतलब मेरा राइट साइड से है, और जितने भी मेरे को एक्सटेंड करना है मैं वन को आगे लेता चला जाऊँगा और बीच में मेरा जीरो आ जाएगा। तो फॉर एग्जांपल एक और एग्जांपल ले लेते हैं, वन वन जीरो जीरो को अगर मेरे को छः बिट्स के अंदर लिखना हो साइन मैग्नीट्यूड में, ये मेरी चार बिट्स थी, तो मेरा आंसर आएगा one zero zero one zero zero. थोड़ा सिमेट्रिक एग्जाम्पल हो गया तो ये ले लेते हैं वन वन जीरो वन, ये हो जाएगा मेरा वन जीरो वन। क्यों? क्योंकि ये है मेरा माइनस, दिस रिप्रेजेंट्स फाइव, इसके अंदर क्या है, ये मेरा हो जाएगा माइनस और दिस रिप्रेजेंट्स फाइव, ऐसे ये होगा। अब ये टूज कॉम्प्लीमेंट से कैसे अलग है? टूज कॉम्प्लीमेंट का sign extension आसान है, निकालना। तो टूज कॉम्प्लीमेंट के अंदर पॉजिटिव नंबर्स हमारे या तो ये नंबर्स किस तरह के हो सकते हैं, या तो स्टार्टिंग में जीरो हो या स्टार्टिंग में वन हो। अब स्टार्टिंग में जीरो हो, इसका मतलब ये मेरे पॉजिटिव नंबर्स हैं, तो मैं इससे पहले कितनी भी जीरो लगा दूँ फ़र्क नहीं पड़ता, बिल्कुल भी फ़र्क नहीं पड़ता मैग्नीट्यूड के अंदर। लेकिन अगर मेरा यहाँ पे वन है, इसका मतलब है ये मेरा नेगेटिव नंबर है, इसको मेरे को sign extension लगाना है, साइन एक्सटेंड करना है इसका। साइन एक्सटेंड नहीं मतलब नंबर ऑफ बिट्स बढ़ानी है। नंबर ऑफ बिट्स बढ़ाने का मतलब क्या होगा इसमें, ठीक है देखते हैं, छोटे एग्जाम्पल से शुरू करते हैं। तो मान लिया मेरे पास है वन वन जीरो तीन बिट्स के अंदर, और मेरे को इसको कन्वर्ट करना है छः बिट्स के अंदर, या ये ले लेते हैं वन जीरो जीरो। अगर मैं इसको थ्री बिट्स के अंदर देख रहा हूँ, इसका मतलब क्या होगा, थ्री बिट्स के अंदर इसका मतलब होगा कि ये मेरा नेगेटिव नंबर है, आगे वन है, तो flip the bits, add one, zero one one plus one, ये मेरा आएगा वन जीरो जीरो, देयरफॉर ये है मेरा माइनस का थ्री। अब ये अगली वीडियो में डिस्कस करेंगे कि binary से डेसिमल, डेसिमल से binary, टूज कॉम्प्लीमेंट के अंदर कैसे करते हैं। पिछली वीडियो के अंदर हमने बस ऑपरेशंस के पर्सपेक्टिव से देखा था, इंटरप्रिटेशन के लिए हम अगली वीडियो में देखेंगे। तो ये है मेरा माइनस थ्री, सिक्स बिट्स के अंदर माइनस थ्री कैसे लिखूंगा मैं, तो सबसे पहले हम लिखेंगे प्लस का three, flip the bits, add one, one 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 zero one, ये है मेरा माइनस का थ्री इन सिक्स बिट्स। ये मैंने गलती की क्या, हाँ ये मेरा माइनस का फोर आएगा, गलती कर दी मैंने। माइनस का फोर की binary लिखते हैं छः बिट्स के अंदर, तो छः बिट्स के अंदर माइनस फोर की binary क्या बनेगी, छः बिट्स के लिए zero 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 one zero zero, ये मेरा प्लस का four, ones complement one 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 zero one one, add one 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 zero zero, तो one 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 zero zero मेरा एक्सटेंड हुआ है one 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 zero zero में। पैटर्न अगर देखें, पैटर्न हमारा ये है कि जो ये हमारा वन है ये हमने एक्सटेंड कर दिया, माने कि कॉपी बनाते गए। तो टूज कॉम्प्लीमेंट का नेगेटिव नंबर के अंदर sign extension या पॉजिटिव नंबर के अंदर sign extension करना क्यों आसान है? एक्सटेंशन करना इसलिए आसान है क्योंकि अगर मेरा पॉजिटिव नंबर होता जीरो और यहाँ पे मेरा कुछ भी नंबर होता, मैं कितने भी जीरो लगा दूँ फ़र्क नहीं पड़ता। सिमिलरली अगर मेरा यहाँ पे वन था, मेरे यहाँ पे कुछ भी हो उससे मेरे को फ़र्क नहीं पड़ता, उससे पहले मैं कितने भी वन लगा दूँ फ़र्क नहीं पड़ेगा। अब वन लगाने का अनसाइंड के अंदर जब हम मैग्नीट्यूड की बात करें फ़र्क पड़ेगा, हाँ हमें पता है कि जीरो लगाने का मतलब फ़र्क नहीं पड़ता, वन लगाने का मतलब फ़र्क पड़ता है। लेकिन टूज कॉम्प्लीमेंट के अंदर अगर मैं वन को एक्सटेंड कर रहा हूँ तो मेरे को वन लगाना ही पड़ेगा। क्यों लगाना पड़ेगा? तो अगर मैं यहाँ पे टूज कॉम्प्लीमेंट लूँ, फिर प्लस वन करूँ और फिर साइन एक्सटेंड करूँ, उसके अंदर मैं टूज कॉम्प्लीमेंट लेके फिर प्लस वन करूँ तो मेरा ये सेम नंबर आएगा। अब ये सारी चीज़ें हम अगली वीडियो में डिस्कस करेंगे थोड़ा सा, ताकि हमारा टूज कॉम्प्लीमेंट की जो वीडियोज हैं वो ख़त्म हो जाए और हम आगे चल सकें हमारे गेट्स डिज़ाइन के ऊपर। तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट और सब्सक्राइब करें और कुछ भी डाउट हो कमेंट्स में बताएं। Thank you.